आपके शरीर को स्वस्थ रहने के लिए खानपान के साथ साथ और भी बहुत कुछ जरूरी चीजों की आवश्यकता होती है। इसके लिए आपके पास काफी सारी ऑप्शन भी होते हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप खाने में जो तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपके लिए कैसा है। आज हम आपको बहुत से तेलों की जानकारी दे रहे हैं। इनके इस्तेमाल से आप एक स्वस्थ जीवन पा सकते हैं। ये सारे तेल आयुर्वेद की दृष्टि से बहुत ही गुणकारी है। अगर आप इन्हें अपने जीवन में शामिल करते हैं तो आप हमेशा निरोगी जीवन जी सकते हैं। इन तेलों को आप दवा की तरह इस्तेमाल करके फिट और स्वस्थ रह सकते हैं। आपको बता दें कि ये तेल किसी औषधि से कम नहीं है। इनके इस्तेमाल से आपको काफी फायदे हैं। अलसी का तेल। अलसी का तेल आपके लिए काफी अच्छा होता है। इस तेल में विटामिन ई पाया जाता है। इसके तेल को जले हुए जगह पर लगाने में आराम मिलता है। अगर कोई कुष्ठ रोगी है तो आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। एरंड का तेल आपके शरीर में होने वाली कई समस्याओं से ये तेल छुटकारा दिलाता है। आपको अगर दिल की बीमारी है और आप कब्ज की समस्या से परेशान हैं तो ये काफी फायदेमंद है। आपको बता दें कि इस तेल का रोजाना सेवन करने से आपके पेट से संबंधी सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। जैतून का तेल आपके लिए ये तेल सर्दियों में काफी अच्छा होता है। सर्दियों में इसकी मालिश करने से शरीर गर्म बना रहता है। इससे आपके लकवे, गठिया आदि रोगों से आराम मिलता है। नारियल का तेल आपके लिए नारियल का तेल बहुत उपयोगी है। आपको बता दें कि इस तेल में विटामिन ई पाया जाता है। इसके इस्तेमाल से आप कई समस्याओं से बच सकते हैं। यह तेल ठंडा, मधुर, भारी, ग्राही, पित्तनाशक तथा बालों को बढ़ाने वाला होता है। आप अगर अपने बालों को लंबा और काला करना चाहते हैं तो आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। सरसों का तेल आपके दांतों के लिए सरसों का तेल काफी फायदेमंद होता है। अगर आपके दांतों में दर्द व पायरिया की शिकायत रहती है तो आपको बता दें कि आपको इसे नमक मिलाकर दांतों में मलना है। ये बिनौला तेल, इस तेल के भी अपने कई फायदे हैं। इसके इस्तेमाल से आपके स्तनों में दूध की मात्रा बढ़ती है। आपके लिए ये चर्म रोगों के लिए भी काम आता है। इसके इस्तेमाल से आपके फोड़े फुंसी आदि तुरंत सही हो जाते। राई का तेल आपको बता दें कि ये तेल का सेवन भी खाने में किया जाता है। इसका इस्तेमाल सरसों के तेल की तरह ही किया जाता है। ये तेल भी आपको चर्म रोगों से बचाता है। आपको इसका सेवन करना चाहिए और स्वस्थ रहना चाहिए। तिल का तेल आपके शरीर के लिए तिल का तेल काफी फायदेमंद होता है। इसके इस्तेमाल से आपकी काम शक्ति बढ़ती है। इसके साथ अगर आप हींग और सौंठ मिलाकर मालिश करेंगे तो आपके जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।